हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपको भी कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है कि अगर आपका जो डेटा है, जो phone का स्टोरेज है वो पूरी तरीके से फुल हो चुका है और आपको factory reset करने के लिए कहा जा रहा है कि आप factory reset कर दीजिए, तो आप किस तरीके से factory reset कर सकते हो। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊँगा। और दोस्तों एक चेतावनी भी देता हूँ आपको कि आप जब भी factory reset करो तो उससे पहले आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट फोटो से, वीडियो से, आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट ऐप से, ये सारी चीज़ का दोस्तों बैकअप ले लीजिए। और या तो आप किसी कंप्यूटर में ले लीजिए या आप उसको एसडी कार्ड में कन्वर्ट करके आपके अगर mobile के अंदर एसडी कार्ड है, ठीक है, उसके अंदर आप ले लीजिए। क्योंकि आप कभी भी अगर factory reset करोगे तो आपके mobile का सारा डेटा उड़ जाएगा, यानी कि आपके फोटोज़, वीडियोस, आपके जितने भी आपके काम की चीज़ें अगर वो mobile के अंदर हो गए वो सारी चीज़ें उड़ जाएगी और आपका phone एकदम नया हो जाएगा, जैसे कि अभी अभी नया phone आप मार्केट से खरीद के लेके आ रहे हो। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊं, क्योंकि मैंने पहले से ही बैकअप जो phone में मैं आपको बताने वाला हूं वो phone का बैकअप मैंने ऑलरेडी ले लिया है, ठीक है। अब सीधा मुझे क्या करना है, factory reset ही करना है। तो सिंपल सा मैं अभी mobile में लेके जाऊंगा और वहां पे मैं आपको बताऊंगा factory reset किस तरीके से करना है और कौन सी सेटिंग में जाके आपको करना है और उसके बाद factory reset होने के बाद phone आपको कैसा दिखेगा, ठीक है। और इससे पहले दोस्तों factory reset जैसे ही मैं करता हूं ना दोस्तों, उसमें क्या है कि आपको samsung की आईडी बनानी पड़ती है। वो आईडी भी कैसे बनाने का वो भी इस वीडियो में बताऊंगा आपको। तो सारी चीज़ें कंप्लीटली बताऊंगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और दोस्तों factory reset के लिए अगर आप कंफ्यूज हो तो कंफ्यूज मत होना, पहले मेरा इस वीडियो को देख लेना, उसके बाद ही आप अपने phone का factory reset करना। तो दोस्तों अगर अच्छा लगा इस वीडियो को लास्ट तक देखने पर, अगर आपका जो कंफ्यूजन है, आपका डर अगर खत्म हो जाता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ मेरे mobile की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे आपको देख सकते हैं, मैं ऊपर की तरफ दिखाता हूँ कि फाइल सिस्टम लिमिट लिखा हुआ है और उसके बाद आप देख सकते हो कि वो क्या बोला, too many files have been created on your phone, apps may stop working correctly and your phone may no longer, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों लिख रहा है कि डेटा आपका क्या इंपॉर्टेंट डेटा उसका बैकअप ले लीजिए, नहीं factory reset करना है करके, तब जाके आपका phone क्या है प्रॉपर तरीके से काम करेगा। तो आप दोस्तों factory reset के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इस mobile की जो सेटिंग है उसके ऊपर आपको चला जाना है। यहाँ पे mobile की सेटिंग के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। mobile की सेटिंग के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट जो लिखा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर आपको क्या करना है, सिंपल सा चला जाना है। जनरल मैनेजमेंट की सेटिंग के बाद दोस्तों आपको reset दिखाई दे रहा है, लेकिन उससे पहले आपको बैकअप एंड रिस्टोर दिखाई दे रहा है। इसके ऊपर आपको क्या करना है दोस्तों, क्लिक कर देना है ताकि आपका बैकअप जो है phone का, ऐप्स का सारा बैकअप आपको अच्छी तरह मिल जाए करके। तो ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं कि बैकअप डेटा करके जो लिखा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब ये बोलेगा कि samsung अकाउंट है, तो samsung अकाउंट आप इसमें डाल दीजिए, ठीक है। तो मैंने samsung अकाउंट डाल दिया है। अब देखिए samsung अकाउंट कैसे बनाते वो मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सा देखिए क्रिएट अकाउंट जो लिखा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे इनके टर्म्स एंड कंडीशन है, ठीक है। तो I have read के ऊपर क्लिक करके एग्री के ऊपर क्लिक कर देना है। एग्री के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जीमेल आईडी जो है वो डाल देना है और पासवर्ड यहाँ पे आपको क्या करना है, क्रिएट करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड भी डाल दिया, नाम भी डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ भी डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे आपको phone नंबर मांग रहा है। phone नंबर दोस्तों यहाँ पे आपको डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ले लेगा और नीचे जो वेरीफाई है उसके ऊपर कर, वेरीफाई करके आपको क्या करना है, आपका जो samsung का अकाउंट है उसको क्रिएट कर देना है। तो दोस्तों देखा आपने किस तरीके से मेरा अकाउंट नंबर भी आ गया है, जो ओटीपी आया था वो भी आ गया। आप सिंपल सा मैं नीचे जो वेरीफाई है इसके ऊपर मैं क्या करूँगा, वेरीफाई कर दूंगा, ठीक है। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपको क्या है कि थोड़ा लोडिंग लेगा, उसके बाद आपका जो अकाउंट है क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा देखिए आपको ये क्रिएट होने के लिए थोड़ा लोडिंग ले रहा है। अब देखिए ये बैकअप जो डेटा है, तो दोस्तों आप बैकअप डेटा में क्या क्या चीज़ें आएगी वो भी मैं वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बैकअप डेटा के अंदर आपका call log, message, contact, calendar, clock setting, home screen और आपकी ऐप्स जो है वो बैकअप नाउ के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो ये डायरेक्टली क्या है कि यूज़ mobile डेटा, तो यस यूज़ mobile डेटा के ऊपर मैं क्या करूँगा, क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यूज़ mobile डेटा के ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ऊपर बैकअप चालू हो गया। अब ये पूरा हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली आपका जो है बैकअप ले लेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऑल डेटा बैकअप हो गया मेरा, डन कर दूंगा सिंपल सा। और उसके बाद आपको क्या करना है, बाहर निकल जाना है, ठीक है। अब आपने बैकअप भी ले लिया, बैकअप लेने के बाद दोस्तों आप factory reset में कैसे मारूंगा वो आप देख लीजिए यहाँ पे। तो दोस्तों अभी देखिए मैं mobile पे आ गया, क्योंकि वहाँ पे मैं सेटिंग बता था, क्योंकि mobile ये अभी क्या आएगा, स्विच ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों वापस से आपको क्या करना है, ये सेटिंग में चला जाना है, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद वही जनरल मैनेजमेंट के ऊपर आपको चला जाना है, ठीक है। जनरल मैनेजमेंट के ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपको ये reset जो लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। देखिए ऊपर की तरफ जो reset लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपने बैकअप तो ले लिया, ये बैकअप का मैंने बता दिया आपको पहले, ठीक है, कि कैसे आपने बैकअप आपको लेना है करके, ठीक है। तो आपने बैकअप तो ले लिया, अब आपको सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, reset कर देना है। सिंपल सा दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो reset लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए factory data reset करके लिख के आ रहा है, तो आपको इसके ऊपर भी क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसको अच्छी तरह पढ़ लीजिए कि आपका क्या क्या चीज़ें एरेज हो जाएगी आपके mobile में से, आपका गूगल अकाउंट एरेज हो जाएगा, आपका जो भी डेटा है, पिक्चर्स वगैरह सारी चीज़ें दोस्तों एरेज हो जाएगी, यानी कि पूरी की पूरी तरह दोस्तों मतलब कि डिलीट हो जाएगी, कोई भी चीज़ आपको बचेगी नहीं। तो सिंपल सा आपको रीस्टार्ट यहाँ पे कर देना है। उसके बाद आपके जो mobile का पासवर्ड है वो यहाँ पे मांगेगा, तो सिंपल सा डाल देना है आपका जो mobile का पासवर्ड है और यहाँ पे डिलीट ऑल है और ऊपर अच्छी तरह पढ़ लेना, ठीक है, कि आपका जितना भी डेटा है वो सारी चीज़ें डिलीट हो जाएगी। इसके लिए मैंने वीडियो में पहले ही बोला था कि आपका जो भी डेटा mobile के अंदर है वो उसका बैकअप आप बना लीजिए, या तो किसी के पीसी के अंदर डाल दीजिए, किसी दूसरे के mobile में डाल दीजिए, या तो फिर आपके mobile में एसडी कार्ड है तो एसडी कार्ड के अंदर भी आप डाल सकते हो। एसडी कार्ड का रिमूव नहीं होगा, बाकी सारी चीज़ें रिमूव हो जाएगी, ठीक है। आप पढ़ लिया, आप डिलीट ऑल के ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप डिलीट ऑल के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे वो samsung की आईडी मांगती है जो मैंने पहले आपको बताया था, ठीक है, किस तरीके से बनाना है करके। तो यहाँ पे मैंने वो पासवर्ड डाल दिया है samsung की आईडी का और यहाँ पे ओके कर देना है। जब तक ये samsung की आईडी नहीं डालोगे जब तक ये factory reset नहीं होगा दोस्तों। अब देखिए मेरा phone क्या है, बंद हो गया है, ठीक है। अब ये पूरी तरीके से एरेज हो जाएगा, ठीक है। अब ये कैसे कैसे दिखेगा वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे लाइव आपको दिखा रहा हूँ। अब थोड़े देर के बाद वो चालू हो जाएगा और यहाँ पे आपका जो भी डेटा है वो एरेजिंग हो रहा है, factory reset, और जो भी जंक फाइल जो होती है ना दोस्तों, जिसकी वजह से phone हैंग होता है, अननोन जो भी जो भी ऐप्स वगैरह होती है फालतू की, वो सारी की सारी चीज़ें डिलीट हो जाएगी, ठीक है। थोड़ा टाइम लगेगा इसको और उसके बाद ऑटोमेटिकली ये क्या ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको samsung दिखाई देगा और ये samsung थोड़े देर तक रहेगा, तकरीबन पाँच से दस मिनट तक ये samsung आपको क्या है दिखाई देगा। तो दोस्तों जैसे ही samsung हट जाएगा तो स्टार्टिंग android करके आपको क्या है यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनिशियल इंस्टॉल इंस्टॉलिंग एप्लीकेशन, यानी कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉलिंग हो रही है, ठीक है। उसके बाद देखिए लेट्स गो के स्टार्ट, यानी कि आपका phone अभी चालू हो गया है। लेट्स गो एरो की तरफ आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आगे बढ़ जाएगा एरो की तरफ और यहाँ पे देखिए आपको इसके terms and condition I have read agree करके आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए I have read agree के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद जैसे ये नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आप स्किप भी कर सकते हो या तो इसमें से आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो, आपका यूएसबी डेटा केबल कनेक्ट है या वायरलेस वगैरह, ठीक है। तो मैं स्किप नाउ कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा यहाँ पे देखिए आपके ऊपर डिपेंड है, तो यहाँ पे सिंपल सा मैं स्किप नाउ करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको नेक्स्ट नेक्स्ट ही कर, करते जाना है, स्किप कर देना है। बाकी चीज़ें सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हो और ये चेकिंग अपडेट होने के लिए तैयार हो गया है। तो दोस्तों इतना होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल की जो साइन इन है वो मांग रहा है। आपने जो phone में अपनी जीमेल आईडी डाली थी वो उसका ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के चालू करना है। दोस्तों आपको पता है कि ये कब मांगा जाता है, जब आप नया नया phone लेते हो तो तब ये सारी चीज़ें मांगी जाती है, यानी कि आपका जो phone है वो पूरी तरीके से नया हो गया है, ठीक है। factory reset करने के बाद यहाँ पर देखिए बैकअप अगर आपको लेना चाहते हो तो बैकअप भी ले, ले लीजिए। यहाँ पर स्क्रीन वगैरह आपका जो ओल्ड वाला स्क्रीन था वो पैटर्न लोग यहाँ पर आप डाल दीजिए, ठीक है, ताकि सारा का सारा बैकअप आ जाए, ठीक है, आपको याद है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए रीस्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा। आपने जो पहले बैकअप लिया था, जो मैंने वीडियो में पहले बताया था कि बैकअप इस तरीके से लेना है करके, तो उस तरीके से बैकअप लेने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना और ये बैकअप क्या है स्टार्ट हो जाएगा रिस्टोरिंग होने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे नया पिन पैटर्न वगैरह कुछ भी आप पासवर्ड नया डाल सकते हो अपने phone के अंदर। तो दोस्तों पैटर्न डालने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आपको देख लेना है, ओके कर देना है सिंपल सा। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए रीस्टोरिंग हो रहा है, ठीक है। रीस्टोरिंग होने के बाद यहाँ पे देखिए फाइनल टचअप दे रहा है, ठीक है, फिनिशिंग टचअप दे रहा है। ये डायरेक्टली आपका कुछ नहीं करना है, सिंपल सा बस फिनिशिंग टचअप देने के बाद आपका जो phone है वो पूरी तरीके से चालू हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए ऑल डन हो गया है और सिंपल सा फिनिश कर देना है, ठीक है। जैसे ही फिनिश के ऊपर आप क्लिक कर देते हो यहाँ पे देखिए आपका जो phone है वो पूरी तरीके से चालू हो गया है, ठीक है। factory reset करने के बाद कुछ phone इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए सिम वन भी सिम टू भी आपका दिखाई दे रहा है। ये सारी चीज़ें आपको क्या करना है, डन कर देना है सिंपल सा, ठीक है। आप सेटिंग कर लेना अपनी, यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश पूछेगा तो आप सिंपल से इंग्लिश जो भी आपकी लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर लेना, ठीक है, सिंपल सा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद उसके बाद आपका जो phone है यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो गया, कंटिन्यू कर देना है सिंपल सा, ठीक है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका जेंडर है, सिंपल सा नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। या तो आप स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा देखिए ऑप्टिमाइज ऐप एप्लीकेशन हो रहा है और सिंपल सा आपको क्या करना है, कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें डन हो गई। फिनिश करने के बाद आपका जो phone है ऐसा बन गया जैसे कि अभी आप नया लेके आए हो मार्केट से, ठीक है। नया नया phone आपका हो गया और ये बहुत ही अच्छी तरह अभी चलेगा। आप चाहे तो आपका जो भी data है वो सारी चीज़ें आप अपने mobile पे वापस से ले सकते हो, ठीक है। अपने कंप्यूटर या दूसरे phone में आपने डाल के रखा तो यहाँ पे वापस से आप ले लेना, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये चीज़ें क्या, ये, ये क्या है कि ठीक है, factory reset से क्या होता है दोस्तों, जितनी भी जंक फाइल होती है वो सारी की सारी उड़ जाती है और आपका phone है वो पूरी तरीके से नया हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को, और मेरा जो दूसरा चैनल है नॉलेज ऑफ आसिम उसके ऊपर भी विजिट करके उसे भी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।